ये देखिए मैंने यहाँ पर 19 फंदे लिए हैं, 16 फंदे चार के मल्टीपल से लिए हैं, चार बार चार चार फंदे लिए हैं तो 16 फंदे हो गए, प्लस तीन फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं, एक फंदा साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए 17 फंदे, दो फंदे स्टिच के लिए तो 19 फंदे, नीचे से बेस देने के लिए दो रो उल्टे फंदों के साथ निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं पहली रो सीधी साइड। एज स्टिच स्लिप करेंगे, धागा पीछे रखेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे। अब एक फंदे के तीन फंदे बुनेंगे, एक बार सीधा बुनेंगे, थोड़ा सा लूज ही रखेंगे, वन जाई डालेंगे टू, सीधा बुनेंगे थ्री, दो फंदे सीधे, एक दो। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा स्लिप किया, एक फंदे के तीन फंदे बुने, दो फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, एक फंदे के तीन फंदे बुनेंगे, एक बार सीधा, वन, फिर जाई डालेंगे टू, सीधा बुनेंगे थ्री, दो फंदे सीधे, एक दो। फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदे के तीन फंदे, एक जाई डालेंगे दो, सीधा बुनेंगे तीन, दो फंदे सीधे, एक दो। फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदे के तीन फंदे बनाएंगे, एक बार सीधा बुनेंगे वन, जाई डालेंगे टू, सीधा बुनेंगे थ्री, दो फंदे सीधे, एक दो। ये देखिए यहाँ पर हमारे चार पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं और लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा स्लिप करेंगे, एज it is सीधा बना लेंगे। तो पहली रॉ कंप्लीट हो गई है, दूसरी रॉ है और रॉन्ग साइड है, एज it is slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, स्लिप किया हुआ फंदा हर बार उल्टा ही बुनेंगे, एक दो तीन, धागा आगे ही रखेंगे और तीन फंदे स्लिप करेंगे पर्ल वाइज। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन फंदे उल्टे बुने, तीन फंदे स्लिप किए। फिर से इस पैटर्न को बार बार रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, तीन फंदे स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, तीन फंदे स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, तीन फंदे स्लिप करेंगे। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा, एज स्टिच उल्टा बुन लेंगे। अब देखिए तीसरी रो है और सीधी साइड है, एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे। अब पांच फंदे हैं राइट टू लेफ्ट, इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू लेफ्ट, पीछे की साइड से दो फंदे आगे लेकर आएंगे और आगे की साइड से तीन फंदे पीछे लेकर जाएंगे। दो फंदे सीधे, एक दो, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा स्लिप किया, पांच फंदे राइट टू लेफ्ट इसके दो सीधे बुने, तीन फंदों का एक फंदा बुना। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, पांच फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे और बैक लूप से दो फंदे आगे लाएंगे, आगे वाले तीन फंदे पीछे लेकर जाएंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे। फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे, पांच फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, पीछे की साइड से दो फंदे आगे लाएंगे, आगे वाले तीन फंदे पीछे लेकर जाएंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा। फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे, पांच फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। यहाँ से यहाँ तक हमारे चार पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में एक फंदा स्लिप करेंगे, एज सीधा बना लेंगे। तीसरी रॉ कंप्लीट हो गई है। चौथी रॉ सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे रॉन्ग साइड में। तो देखिए चौथी रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। तो आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। ऐसे ही बार बार इसकी चार रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ जैकेट में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के स्वेटर में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारे वीडियोस और पैटर्न्स अच्छे लगते हैं, पसंद आते हैं, तो हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फिर से हाजिर होते हैं ऐसे ही और नए नए पैटर्न लेकर। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।